नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। लोक आस्था का महापर्व छठ आने वाला है। Chhath Puja की धूम हर तरफ देखने को मिल रही है। सड़कों पर एलईडी बल्ब से लाइटनिंग की शुरुआत कर दी जा चुकी है। दीपावली का त्यौहार जा चुका है, लेकिन इस साल भी Rabri Awas पे Chhath Puja का आयोजन नहीं होगा। देखिए, हर साल पूर्व मुख्यमंत्री Rabri Devi chhath puja का आयोजन करती थी, खुद Chhath Puja करती थी, छठ व्रती रहती थी और 36 घंटे का जो निर्जला उपवास किया जाता है, उसके बाद उदयमान सूर्य को अर्घ दिया जाता है, अस्ताचलगामी सूर्य भगवान को अर्घ दिया जाता है। तो ये जो छठ महापर्व है वो Rabri Awas पर भी देखने को मिलता था, लेकिन कई सालों से Rabri Awas पे Chhath Puja का आयोजन नहीं किया जाता है। इसकी वजह है Rabri Devi के स्वास्थ्य की समस्याएं हैं, स्वास्थ्य पहले जैसे अब उनकी नहीं रही है, कई सारी दवाइयाँ खानी पड़ती हैं। और लालू प्रसाद भी अब जब बाहर हैं, देखिए जब वे जेल चले गए थे उस दौरान तो Chhath Puja का आयोजन नहीं होता था, लेकिन अब जब वे बाहर भी आए हैं तो फिलहाल स्वास्थ्य समस्याएँ जो हैं वो एक बड़ा इशू है, एक बड़ा मुद्दा है। तेजस्वी यादव की शादी भी हुई, उसके बाद फिर उनकी बिटिया कात्यायनी का जन्म हुआ, वो भी हमने आपको सभी खबरें बताई हैं। लेकिन इस साल भी जो आरजेडी के समर्थक हैं, तमाम जितने लोग जो दस सर्कुलर रोड जहां हम इस वक्त मौजूद हैं, पूर्व मुख्यमंत्री Rabri Devi के आवास के बाहर जो यहाँ आते थे, यहाँ की हलचल और धूम अलग देखने को मिलती थी। लालू प्रसाद की जितनी बिटियाँ हैं वो सभी आती थी पटना, उनके जितने दामाद हैं वो आते थे पटना, और एक बड़ा आयोजन होता था Chhath Puja के अवसर पर। लोक आस्था के महापर्व छठ की छठा Rabri Awas में भी देखने को मिलती थी। लेकिन इस साल भी छठ महापर्व का आयोजन Rabri Awas पे नहीं होगा, Chhath Puja नहीं मनाया जाएगा। हालांकि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के आवास पे उनके जो परिवार के लोग हैं, जो उनके परिजन हैं, वे Chhath Puja मनाते हैं, वहाँ पे नीतीश कुमार अर्घ देते हैं। फिर देर शाम को वो स्टीमर से, बोट से छठ घाटों का मुआयना करते हैं, सभी जितने छठ व्रतियाँ हैं उन्हें प्रणाम करते हैं, उनका नमस्कार करते हैं। Tejashwi Yadav भी हर साल Chhath Puja पर गंगा घाट जरूर जाते हैं। फिलहाल वे उप मुख्यमंत्री हैं सूबे के, और Tejashwi Yadav भी इस साल छठ घाटों का निरीक्षण कर चुके हैं, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ तमाम तैयारियों का जायजा ले चुके हैं। लेकिन Rabri Awas पर इस साल भी Chhath Puja का आयोजन नहीं होगा। लालू प्रसाद फिलहाल पटना में ही है, Rabri Devi भी पटना में है, तेजस्वी यादव भी पटना में है, तमाम जितने परिवार के लोग हैं वो पटना में ही हैं। लेकिन इस साल भी Chhath Puja का आयोजन Rabri Awas पर नहीं होगा। ये बड़ी खबर है जो आपको बता रहे हैं। Chhath Puja को लेकर हर तरफ बाज़ारों में चहल पहल है, सड़कों पर चहल पहल है, साफ सफाई का काम शुरू किया जा चुका है। घाटों का जो मरम्मतीकरण होता है, जो मरम्मत की जाती है, सीढ़ियाँ बनाई जाती हैं, इसके अलावा गंगा घाटों पर बैरिकेडिंग की जाती है, लाइटिंग व्यवस्था की जाती है, वो तमाम चीज़ें जो हैं वो कार्य उसकी प्रगति पर है, काम चल रहा है। लेकिन Rabri Awas की छठ की छटा, वो माहौल देखने का मौका इस साल भी बिहार के लोगों को नहीं मिलेगा। अलग ही धूम रहती थी, बड़े-बड़े लोग, चाहे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हों या फिर तमाम जितने बड़ी-बड़ी हस्तियां हों, वो यहाँ आते थे। आम लोग भी यहाँ प्रसाद खाने, खरना का प्रसाद खाने या फिर अस्ताचलगामी सूर्य को अर्घ देने, उदयमान सूर्य को अर्घ देने यहाँ पहुँचते थे। लालू प्रसाद खुद सभी मेहमानों का स्वागत करते थे, उन्हें प्रसाद खिलाते थे। लेकिन इस साल भी Rabri Awas पर Chhath Puja का आयोजन नहीं होगा और अंदर से भी खबर है, देखिए पक्की खबर है, कई लोगों से हमारी बातचीत भी हुई है जो हमारे कंफर्म सूत्र हैं। अंदर जो स्विमिंग पूल था उसकी साफ़ सफाई भी नहीं हुई है और मान के चलिए कि इस साल भी छठ पूजा का आयोजन Rabri Awas पे नहीं होना है, क्योंकि स्वास्थ्य उतनी अच्छी नहीं रहती है। लालू प्रसाद यादव हैं, हाँ जाहिर सी बात है छठ पूजा बहुत जगह पे होंगे तो वहाँ पर लालू प्रसाद यादव हों, तेजस्वी यादव हों, राबड़ी देवी हों, वो सभी शिरकत करने जाएंगे। नीतीश कुमार के सरकारी आवास एक मार्ग में भी छठ पूजा का आयोजन होता है, वहाँ भी शिरकत करने जाएंगे। छठ पूजा में शामिल जरूर होंगे, प्रसाद खाएंगे, लेकिन दस सर्कुलर रोड राबड़ी देवी के घर वाला छठ पूजा इस साल भी सुना सुना रहेगा। ये घर छठ पूजा का आयोजन यहाँ नहीं होना है और काफ़ी लोग इसके याद करते हैं, लेकिन फिर से तस्वीरें वैसे ही सन्नाटे वाली ही दिखेंगी, लेकिन छठ पूजा में शामिल होने ज़रूर जाएंगे, ये बात भी पक्की है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।